नमस्कार, मैं आस्था, आप सभी देखना शुरू कर चुके हैं Itt news. आइए आज की बड़ी और मुख्य समाचार देखते हैं। वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा। शुरुआत करते हैं बड़ी खबर से। ओवैसी के साथ मुकेश सहनी भी बढ़ाएँगे तेजस्वी की टेंशन, कुढ़नी उपचुनाव लड़ेगी वीआईपी। बिहार की कुढ़नी विधानसभा सीट पर होने वाले उपचुनाव में असदुद्दीन ओवैसी के साथ मुकेश सहनी भी डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव की टेंशन बढ़ाने वाली है। मुकेश सहनी ने मुजफ्फरपुर ज़िले की कुढ़नी सीट पर अपनी विकासशील इंसान पार्टी का उम्मीदवार उतारने की घोषणा कर दी है। इसके साथ ही असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी एआईएमआईएम भी कुढ़नी में अपना प्रत्याशी उतारने जा रही है। कुढ़नी उपचुनाव में महागठबंधन की ओर से आरजेडी का उम्मीदवार उतारे जाने की पूरी संभावना है। 18 वर्ष पूरा करने वाले युवा ऐसे बने वोटर, चलेंगे चार विशेष अभियान। यूपी में विधानसभा की मतदाता सूची में नाम दर्ज कराने का विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण अभियान 9 नवंबर से शुरू होगा। ये 8 दिसंबर तक चलेगा। इस दौरान 1 जनवरी 2023 तक 18 वर्ष की आयु पूरी करने वाले सभी युवक युवतियाँ वोटर बन सकते हैं। इस संबंध में सोमवार को कलेक्ट्रेट में सभी राजनीतिक दल की बैठक बुलाई गई है। गोरखपुर के रहने वाले उमा सिंह ने माउंट फ्रेंडशिप पर साइकिल से की चढ़ाई, लहराया तिरंगा। गोरखपुर के रहने वाले उमा सिंह ने एक बार फिर पर्वतारोहण के क्षेत्र में इतिहास रच दिया है। उमा सिंह ने मनाली स्थित माउंट फ्रेंडशिप की चोटी साइकिल से फतेह कर नया रिकॉर्ड बनाया। उमा साइकिल से इस पर्वत की चोटी पर पहुँचने वाले पहले पर्वतारोही बन गए हैं। मुलायम के रहते दिल्ली तक मशहूर थे मैनपुरी में सपा की बादशाहत के किस्से। अखिलेश के लिए क्यों चुनौती बन रही है सीट? सपा संस्थापक मुलायम सिंह यादव के निधन के बाद मैनपुरी लोकसभा सीट के लिए उपचुनाव कराए जा रही हैं। मैनपुरी की जनता 5 दिसंबर 2022 को अपना नया सांसद चुनेगी। इस लोकसभा सीट पर सपा की बादशाहत के किस्से दिल्ली तक सुने जाते थे। ये पहला मौका है जब समाजवादी पार्टी को इस सीट पर भी चुनौती मिलती दिख रही है। विरासत की जंग में मैनपुरी से सपा का योद्धा कौन होगा, इस बारे में अखिलेश यादव ने अभी तक अपने पत्ते नहीं खोले हैं। दूसरी तरफ़ गोला गोकर्णनाथ सीट पर हुए उपचुनाव में हार के बाद विरोधियों को सपा की क्षमता पर सवाल उठाने का मौका मिल गया है। यहाँ तक कि सोमवार को बसपा सुप्रीमो मायावती ने मैनपुरी का हवाला देते हुए दो ट्वीट कर सपा की जीत पर अपना शक ज़ाहिर किया। पराली का धुआँ घटने से दिल्ली को राहत, चार दिनों में बीस फ़ीसदी तक दिखा सुधार। पराली का धुआँ कम होने से राजधानी के लोगों ने राहत की सांस ली है। सोमवार को दिल्ली के प्रदूषण में पराली के धुएँ की हिस्सेदारी चौदह फ़ीसदी दर्ज की गई। चार दिन पहले यानी तीन नवंबर को ये चौंतीस फ़ीसदी तक पहुँच गई। इससे वायु गुणवत्ता का स्तर भी गंभीर श्रेणी में चला गया था। दिल्ली में इस बार दिवाली के आसपास हवा बीते आठ साल में सबसे ज़्यादा साफ़ थी, लेकिन दिवाली के दो तीन दिन बाद ही पंजाब और हरियाणा में पराली जलाने की घटनाओं में तेज़ी दर्ज की जाने लगी। हवा की दिशा उत्तरी पश्चिमी होने के कारण दिल्ली की गुणवत्ता पर इसका साफ़ असर देखने को मिला।
बिहार के लोगों को करंट का झटका देने की तैयारी, नए साल में 50 पैसे यूनिट तक महँगी हो सकती है बिजली। बिहार अगले साल एक अप्रैल से शुरू होने वाले नए वित्तीय वर्ष में बिजली 50 पैसे प्रति यूनिट की दर से महँगी हो सकती है। बिजली कंपनी के पुनर्विचार याचिका की सुनवाई के बाद बिहार विद्युत विनियामक आयोग ने यह फैसला दिया है। आयोग ने बिहार में अगले वित्तीय वर्ष यानी 2023-24 में बत्तीस हज़ार पाँच सौ सतासी दशमलव ज़ीरो एक मिलियन यूनिट बिजली आपूर्ति की शर्त के साथ बिजली दर बढ़ाने की याचिका मंजूर कर दी है। आयोग की ओर से ये निर्णय अध्यक्ष शिशिर सिन्हा ने सुनाया। पटना के अवैध petrol डीजल डिपो में भीषण आग, एक के बाद एक कई धमाकों से सिहर उठा इलाका। बिहार की राजधानी पटना के बेऊर थाना क्षेत्र स्थित petrol डीजल के अवैध डिपो में सोमवार रात भीषण आग लग गई। पेट्रोलियम पदार्थ में आग लगते ही इसने विकराल रूप ले लिया। घटना से पूरे इलाके में अफरा तफरी मच गई। इस दौरान एक के बाद एक कई विस्फोट हुए, जिससे स्थानीय लोग सहम गए। सूचना मिलने पर पुलिस ने आसपास को हटाया है लोगों को। मौके पर सात दमकल केंद्र से चौदह गाड़ियाँ भेजी गईं। दमकल कर्मियों ने करीब दो घंटे की मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। हालाँकि कूलिंग का काम देर रात तक चलता रहा। आग से किसी के हताहत होने की सूचना नहीं है, लेकिन लाखों की संपत्ति जलकर राख हो गई। आग कैसे लगी, पुलिस इसकी जाँच कर रही है। आशंका है कि जली हुई बीड़ी सिगरेट अथवा शॉर्ट सर्किट से आग लगी। ऑपरेशन और डिलीवरी के नाम पर सात महिलाओं का गर्भाशय निकाला, अस्पताल संचालक मरीजों को लेकर भागा। बिहार में अस्पताल में फर्जी तरीके से किडनी निकाले जाने का मामला अभी तक ठंडा भी नहीं पड़ा और अब कम उम्र की महिलाओं का गर्भाशय निकाले जाने की खबर आई है। मामला पश्चिमी चंपारण जिले के रामनगर का है। यहाँ एक नर्सिंग होम में ऑपरेशन और डिलीवरी के नाम पर 22 से 35 साल की उम्र की सात महिलाओं के गर्भाशय निकाले जाने का खुलासा हुआ। अस्पताल को सील कर दिया गया। संचालक दर्जन भर मरीजों को लेकर फरार हो गया। जानकारी के मुताबिक रामनगर की दुर्गानगर स्थित ओम साई नर्सिंग होम में महिलाओं के गर्भाशय निकाले जाने का भांडाफोड़ हुआ। राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग की सूचना पर गठित टीम ने सोमवार को छापेमारी कर 22 से 35 वर्ष की उम्र की सात महिलाओं के गर्भाशय निकाले जाने का खुलासा किया। छापेमारी के लिए एक टीम के पहुँचते ही अस्पताल संचालक कुछ मरीजों को लेकर फरार हो गया। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को ईडी दोबारा समन भेज सकती है। सूत्रों के हवाले से मिली जानकारी के मुताबिक ईडी ने सीएम हेमंत सोरेन के टाइम पिटीशन पर मंथन कर तैयारी में जुट गई है। कहा जा रहा है कि मुख्यमंत्री द्वारा मांगा गया तीन सप्ताह का समय उन्हें मिलना मुश्किल है। गौरतलब है कि ईडी ऐसे मामलों में तीन बार समन जारी करती है, लेकिन यदि संबंधित व्यक्ति पूछताछ के लिए हाजिर नहीं होता है तो एजेंसी कोर्ट से उचित विधि सम्मत कार्रवाई के लिए विशेष निर्देश लेती है।
राज्य में सक्रिय है पीआईएल गिरोह, चल रही है सरकार को तोड़ने की साजिश। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा कि विपक्ष सरकार तोड़ने की साजिश में जुटा है। विपक्षियों को ये पच नहीं रहा है कि एक आदिवासी भी इतने अच्छे ढंग से राज्य चला सकता है। उन्होंने कहा कि संवैधानिक संस्थाओं के दुरुपयोग और इतने षड्यंत्र के बावजूद हम विचलित नहीं हैं। यूपीए महागठबंधन ने भाजपा पर आरोप लगाया है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के खिलाफ केंद्रीय एजेंसियों के सहारे सरकार को अस्थिर करने का षड्यंत्र कर रही है। एक लोकतांत्रिक सरकार और जनता की चुनी हुई सरकार को बदनाम और अपदस्थ करने की किसी भी तरह की साजिश को सफल नहीं होने दिया जाएगा। छत्तीसगढ़ की राज्यपाल अनुसुईया उइके ने मुख्यमंत्री भूपेश बघेल को पत्र लिखकर अनुसूचित जनजातियों के आरक्षण बहाली के लिए सरकार द्वारा अब तक की गई कार्रवाई की तत्काल जानकारी मांगी है। राजभवन के अधिकारियों ने शुक्रवार को ये जानकारी दी। बिहार के भोजपुर और औरंगाबाद जिले में मिड डे मील और एल्बेंडाजोल की गोली खाने से चौहत्तर स्कूली बच्चे बीमार हो गए। भोजपुर जिले के हसन बाजार के एक गांव में सोमवार शाम मध्याह्न भोजन खाने के बाद पचास बच्चे फूड पॉइजनिंग के शिकार हो गए। बिहार के सीमांचल इलाके में जहरीले नशे का कारोबार धड़ल्ले से चल रहा है। नशे के सौदागर अपने घर, गोदाम समेत रिहायशी इलाके से धंधा चला रहे हैं। किशनगंज पुलिस उस समय हैरत में पड़ गई जब एक मजदूर से दिखने वाले कबाड़ी के ठिकाने पर छापेमारी में पाँच लाख नकद के साथ साथ अमेरिकन डॉलर और नेपाली करेंसी बरामद किया गया। भोपाल मंडल के महादेव खेड़ी मालखेड़ी के मध्य दोहरीकरण कार्य हेतु मालखेड़ी स्टेशन पर एनआई चल रहा है। इस कारण छह जोड़ी ट्रेनों का परिचालन रद्द रहेगा। साथ ही तीन जोड़ी ट्रेनों का परिचालन परिवर्तित मार्ग से किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट के ईडब्ल्यूएस आरक्षण पर आए फैसले को लेकर बिहार में सियासी घमासान मच गया है। बीजेपी सांसद एवं पूर्व डिप्टी सीएम सुशील कुमार मोदी ने कहा कि आरजेडी ने संसद के दोनों सदनों में ईडब्ल्यूएस आरक्षण का विरोध किया। सुप्रीम कोर्ट ने इस मुद्दे पर मुहर लगा दी है। अब तेजस्वी यादव की पार्टी किस मुंह से सवर्णों के वोट मांगने जाएगी। प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम के तहत युवक और युवतियां मैन्युफैक्चरिंग या सेवा क्षेत्र में यूनिट लगाने के लिए 20 से 50 लाख तक लोन ले सकती हैं। उपायुक्त उद्योग, जिला उद्योग एवं उद्यम प्रोत्साहन केंद्र मनोज चौरसिया ने बताया कि इच्छुक अभ्यर्थी पोर्टल www.pmegp या उद्यम सारथी ऐप के माध्यम से ऑनलाइन ऋण आवेदन कर सकते हैं। व्यापार चयन, प्रोजेक्ट रिपोर्ट, बाजार आदि की पूरी जानकारी पोर्टल व ऐप के माध्यम से कर सकते हैं। कैंट रोड केसरबाग स्थित जिला उद्योग केंद्र से भी जानकारी ली जा सकती है। इस पर मार्जिन मनी व 15 से 35 प्रतिशत तक की सब्सिडी भी उपलब्ध कराई जाएगी। वाराणसी के सिविल जज fast track court Mahendra Kumar Pandey की अदालत में मंगलवार को ज्ञानवापी परिसर सौंपने सहित अन्य मांगों की अर्जी की मेरिट पर आदेश आने की संभावना है। अदालत ने 15 अक्टूबर को दोनों पक्षों पर बहस पूरी होने के बाद आदेश सुरक्षित रख लिया था। अब 8 नवंबर को आदेश के लिए तिथि नियत की गई है।
मंत्री हेमंत सोरेन को सोमवार को सुप्रीम कोर्ट से राहत मिली। दरअसल उच्चतम न्यायालय ने शिवशंकर शर्मा द्वारा अवैध खनन, पट्टा लीज और शेल कंपनी मामले में सीबीआई और ईडी की जांच की मांग से संबंधित दाखिल जनहित याचिका को सुनवाई योग्य नहीं माना। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाते हुए टिप्पणी की याचिका राजनीति से प्रेरित लगती है। सोमवार को सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद लोगों के मन में यह सवाल घूम रहा है कि क्या मुख्यमंत्री के खिलाफ जारी हालिया ईडी की कार्रवाई रुक जाएगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। आज के लिए इतना ही। Itt news के लिए आस्था की रिपोर्ट। जय हिंद, वंदे मातरम।